हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 3 1 टेक तो फ्रेंड अगर आप पेटियम यूज करते हैं चाहे अपना मोबाइल रिचार्ज करने के लिए यूज करें या फिर किसी ओनलाइन पेइमेंट के लिए पेटियम को यूज करते पेटियम करके पैसों को कैसे चाह 가지고 कैसे यूज करणे काफी Ск china है वीडियो को देखना बिल्कुल है उल्प सब्सक्राइब करें तो आपको मेरी आने वाली हर एक मुदियो करके मिले छलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन के उपर जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर हमें सबसे पहले अपने पेटियम की जो एप्लिकेशन है उसको उपन कर लेना है तो मैं इस पर क्लिक करके से उपन कर लेता हूं यह इसका ह ओमपेज है आप देख सकते हैं तो इसमें हमें अपने अपने इटियम कार्ड से पैसे एड करने के लिए क्लिक करना है यह मैइप वाला सेक्षन आपको दिखाई देगा जिसमें आपको बैलेंस एंड हिस्ट्री पेटियम बैंक पेटियम का उप्शन मिलेगा तो आपको इ add 1,000 रुपीज when wallet balance goes below 200 रुपे ठीक है जब 200 रुपे से कम आपका wallet का balance होगा तो इसमें 1,000 रुपीज automatic add हो जाएंगे अगर आप इस option को tick करके रखेंगे तो हमें क्या करना है हमें इसे हटा देना है अभी हम यह ऐसा नहीं करना चाते और हमें यहाँ पर जो भी amount add करना है वो हमें यहाँ पर type करना है जैसे मैं आपको 600 रुपीज करके दिखाता हूँ ठीक है इस तरीके से और यह इसके बाद यहाँ पर add 600 रुपीज इसके उपर हमें क्लिक करना है तो इस पर क्लिक करते ही यह स्क्रीन हमारे सामने आ जाएगी यहाँ पर लिखा हूए add money to wallet 600 रुपीज add money to wallet यहाँ पर ATM payment bank है हमें उससे add नहीं करना और हमारे जो भी bank यहाँ पर हमने add कर रखे है ATM card या bank वो यहाँ पर show होने लग जाएंगे आपको ठीक है तो आपको scroll down करना है इसमें scroll down करने के बाद आपको यहाँ पर यह एक debit card का option दिखाई देगा आपको अपने ATM से इसमें पैसे डालने है तो हमें इसके उपर click करना है और यहाँ पर आपको अपने card की सारी detail डालनी है दिया होता है card number ठीक है यहाँ पर नीचे इस वाले section में आपको expiry date और validity date डालनी है ठीक है जो इसमें दे रखी होती है उसके बाद आपको यहाँ पर CVV number डालना है जो card के पिछली side में दिया होता है और यहाँ पर यह नीचे option है save this card for future payments अगर आप इसे future payments के लिए भी save करके राकना चाते हैं तो इस पर टिक कर सकते हैं वरना इसको हटा दें इस तरीके से और इसमें नीचे option है pay 600 ठीक है फिर जब यह सारी चीज़े आप फिल कर देंगे तो यहाँ पर आपको इस pay 600 पे क्लिक करना है तो मैं इन सारी details को फिल करके pay 600 पे क्लिक कर देता हूं तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक OTPP उचेगा जो आपका mobile number है जिस bank के 7 attach ठीक है वहाँ पर आपको यह वन टाइम OTP आएगा आपका एक OTP को आपको यहाँ पर डाल के submit कर देना है तो इसमें OTP मुझे आ गया है तो मैं उसे डाल के submit कर देता हूं उसके बाद आप देख सकते हैं आपे successfully 600 रुपीज add हो गए हैं मेरे Paytm में पहले एक रुपे balance था अब 601 हो गया है ठीक है तो इस तरीके से आप अपने ATM card से किसी भी अपने Paytm wallet के अंदर पैसो को add कर सकते हैं और कोई भी online payment कर सकते हैं या recharge कर सकते हैं तो friends अब आपने सी connection में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इसे like और share जरूर करें thank you